Hello friends, welcome to Puneeta's kitchen. आज हम बनाएंगे ice cream एक डिफरेंट तरीके से। इसमें हम लौकी यूज़ करेंगे जो बहुत ही हेल्दी है बच्चों के लिए और हम सब के लिए, और बहुत टेस्टी ice cream बनती है ये। इसके लिए हमें चाहिए 250 ग्राम लौकी ऐसे रफली चॉप की हुई, आधा लीटर फुल क्रीम दूध, एक कटोरी चीनी, एक कटोरी फ्रेश क्रीम, ये घर की क्रीम ली है, थोड़े से पिस्ता बारीक कटे हुए, बादाम बारीक कटे हुए, चिरौंजी थोड़ी सी, काजू बारीक कटे हुए। और फ्लेवर के लिए हम चाहे तो जो छोटी इलायची है उसके दाने पिसे हुए ये यूज़ कर सकते हैं, या फिर vanilla एसेंस, जो फ्लेवर आप खाना चाहते हैं वो आप डाल सकते हैं। सबसे पहले हम दूध बॉईल करेंगे। एक पैन में दूध डाल देंगे, एक बॉईल आने का वेट करेंगे, ऐसे इसे हिलाएंगे। एक बॉईल आ गया है। अब हम गैस सिम कर देंगे और इसे 10 मिनट तक पकने देते हैं। थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाए। 10 मिनट हो गए हैं। ये देखिए दूध कम हो गया है। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे और इसे 5 से 10 मिनट के लिए और काढ़ेंगे। ये अब कड़ चुका है दूध, इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब एक कुकर लेंगे, इसमें लौकी डालेंगे। हमने लौकी को बॉईल करना है। इसके साथ इसमें आधा कटोरी पानी डाल देंगे और 4-5 सीटी दिला देंगे इसे, ताकि अच्छे से गल जाए। चेक करते हैं। ये देखिए लौकी हमारी गल चुकी है। अब हमने इसे मिक्सी में ग्राइंड करना है। इसका पानी ना फेंकें, पानी के साथ ही इसे मिक्सी में ग्राइंड करें, लेकिन थोड़ा ठंडा होने दें इसे 5 मिनट के लिए। अब ये ठंडा हो गया है। अब लौकी और दूध का जो मिक्सचर तैयार किया था इसे इकट्ठा हम ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी में। ये देखिए मिक्सचर रेडी हो गया है। अब इसमें क्रीम डाल देंगे और इसे एक बार फिर से मिक्सी में ब्लेंड करेंगे। ये ब्लेंड हो गया है हमारा मिक्सचर ice cream का। अब इसे एक बड़े बाउल में निकाल लेते हैं। थोड़ा सा इसे करछी से या फिर विस्कर से आप ऐसे हिलाएं 1 मिनट के लिए। अब इसमें हम एसेंस डालेंगे, चाहे तो vanilla एसेंस या फिर इलायची के दाने। मुझे इलायची का फ्लेवर बहुत पसंद है, इसलिए मैं यहाँ पे इलायची के दाने कूट कर ये डाल रही हूँ, आधा चम्मच के करीब।
अब एक एक करके ड्राई फ्रूट डाल देंगे, चिरौंजी डालेंगे, काजू डाल देंगे, बादाम डाल देंगे। ड्राई फ्रूट आप अपने इच्छा के अनुसार डाल सकते हैं। पिस्ता डाल देंगे कटे हुए। मिक्स करेंगे इसे एक मिनट के लिए और इसे ढककर हम दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। दो घंटे हो गए हैं। अब एक बार इसे फिर से हिलाएंगे विस्कर की हेल्प से या फिर करछी की हेल्प से। दो तीन मिनट के लिए हिलाएं। अब अब हम इसे एक टिन में निकाल लेते हैं। मैंने ये केक वाला टिन लिया है। ये ठंडा होता है एल्युमिनियम, इसमें ice cream जल्दी जम जाती है। इसमें डाल के और ढक कर हमने फ्रीज़र में आठ से दस घंटे के लिए रख देना है कम से कम। दस घंटे हो गए हैं, ice cream हमारी बन चुकी है। चेक करते हैं ice cream. मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। बहुत टेस्टी ice cream बनती है ये, बहुत ही यम्मी, आप ज़रूर ट्राई करें। ये हमारी ice cream बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। Thanks for watching. Kindly subscribe my channel for more such videos.